हलो बच्चो आज हम बाल सिवा पार्ट टू बनाएंगे और बाल सिवा पार्ट टू बनाने के लिए हम इतने सारे पेन ब्रश कलर्स का इस्तेमाल करेंगे तो आओ बच्चो शुरू करते हैं सबसे पहले हमने जो बाल शिवा का पैंसिल स्केच बनाया है उसके उपर ब्लेक कलर से आउटलाइन ड्रॉ कर लेंगे सबसे पहले मस्तक के बाल बनाएंगे फिर रुद्राक्च से उनके जूडे पे एक माला बनाएंगे कानों के कुंडल बनाएंगे माथे का त्रिपुन बनाएंगे आईब्रो बनाएंगे और फिर गले में लिप्टा हुआ साब बनाएंगे अब हम हाथ में पकड़ा हुआ प्रिशूल बनाएंगे गले में लिप्टा हुआ साब बनाएंगे दूसरे वाले हाथ जो की त्रिशूल के उपर रखा हुआ है उसकी कोहनी बनाएंगे फिर त्रिशूल को कंप्लीट करेंगे अब हम नोस बनाएंगे आँखों का सेब बनाएंगे और साब की पूर बनाएंगे और रुद्राक्च की गले की माला बनाएंगे हाथ में कुछ लिपटा हुआ है कपड़ा कमर का कमर बंद बनाएंगे और चीते की खाल की उनकी लंगोट बनाएंगे या उनका वस्त्र बनाएंगे उसके बाद हम उनके पाउं पाउं में पहने हुए कड़े बनाएंगे इस तरह से हमारा आउटलाइन का काम पूरा होता है अब हम इसमें पेन ब्रस से कलर भरेंगे सबसे पहले हम बालों में ब्राउन कलर करेंगे अब हम चंद्रमा में यलो कलर करेंगे उनके कानों के कुंडल और पेरों के कड़ों में भी यलो कलर करेंगे फ्लूरुसेंड यलो कलर से हम त्रिपुन बनाएंगे त्रिपुन के बीचों बीच के बिंदी औरेंज कलर से बनाएंगे अब हम ग्रीन कलर से सांप बनाएंगे जो उनके गले में लिप्टा हुआ है अब हम ब्लू कलर से उनका स्किन टोन मनाएंगे हातों में कलर करेंगे दूसरे हात में कलर करेंगे पूरे शरीर में ब्लू कलर करेंगे पेरों में कलर करेंगे ब्लू अब हम मस्टर यलू कलर उनके वस्तर में करेंगे जो की शेर की चिते की खाल है अब हम पिंक कलर से उनका कमरवन की कपड़े का कलर करेंगे अब हम औरेंज कलर से उनके प्रशूर को कलर करेंगे अब रुद्राक्षी की माला को ब्राउन कलर से करेंगे उनके वस्तर जो की चीते की खाल के हैं उस पर चित्तियां लगाएंगे राउन राउन कलर से ब्राउन कलर के बालों पे ब्लेक कलर से लाइनिंग लाइनिंग करेंगे और फाइनली हम उनकी आखों की पुतलियां बनाएंगे पुतलियों के बाहर वाइट कलर से आख बनाएंगे और आख का पॉइंट बनाएंगे तो बच्चों ये हो गए हमारे बाल शीवा त्रेयार जिनको बनाने के लिए हमने इतने सारे पेंट ब्रेश का इस्तिमाल किया है बच्चों आप भी बनाएंगे थैंक यू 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 यू